हेलो दोस्तों, मैं Rishabh Chatterjee. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं boAt Rockerz 375 wireless neckband के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। And अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदने में इंटरेस्टेड है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, मैं खोल लिया है। तो अभी हम बॉक्स को देख लेते हैं, उसके बाद खोलेंगे दोस्तों। तो आप देख सकते हैं लिखा है rockerz 375। कुछ फीचर्स हाईलाइटेड है जैसे three D audio for gaming, A S A P charge, boAt signature sound. ठीक है, बॉक्स कुछ ऐसे साइज का आपको मिलेगा। इस तरह बोट लिखा है और क्या पीछे कुछ फीचर्स लिखा है जैसे beast mode, total playback hours 20 hours, Bluetooth 5.1 का सपोर्ट है, टाइप सी मिलता है, magnetic earbuds, instant voice assistant, 10 minutes charge करेंगे तो 10 आवर्स चलेगा। एंड अभी खोलते हैं। इधर आप देख सकते हैं, इधर हमको सील मिल जाता है, तो सील को निकालते हैं, मतलब कट कर लेते हैं सील को। ओके, सील कट करते हैं ओपन बॉक्स को। ठीक है, स्ट्रेट कर लेते हैं। ओके, वाह, यहाँ हमारा नेक बैंड, इसको निकालते हैं। वो क्या फ्लेक्सिबली पैक्ड था, एकदम टंग करके ऐसे करके पैक्ड था, निकल गया। ओके, तो थोड़ा कंट्रोल्स आपको दिखा देता हूँ मैं। ऐसे कंट्रोल्स आपको मिलेगा। इधर लिखा है बोट, ईयर टिप्स भी आपको दिखाता हूँ मैं, कुछ ऐसा ईयर टिप्स मिलेगा। ये है हमारा बोट का लोगो। ओके, इसको साइड में रखते हैं अभी। फिर है चार्जिंग केबल टाइप सी। इधर है कुछ extra ear tips with fins, मतलब फिन्स बेसिकली है, एंड ईयर टिप्स भी है, फिन भी है। ओके, फिर बॉक्स में कुछ और बुकलेट्स है, वो देख लेते हैं हम। तो ये एक बुकलेट है, फिर ये है वारंटी कार्ड 1 ईयर का, एंड ये है हमारा यूज़र गाइड, स्पेसिफिकेशंस।
ठीक है, चलिए।
दोस्तों unboxing हो गया, अभी फर्स्ट टाइम सेटअप भी कर लेते हैं। वीडियो अगर अभी तक अच्छा लग रहा है तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। चलिए कंटिन्यू करते हैं।
अभी हम फर्स्ट टाइम पेयरिंग करते हैं तो बेसिकली हमको इधर एक एम एफ बी बटन मिलता है। बेसिकली जो बीच वाला बटन है इसको हमको लॉन्ग प्रेस, इधर वाला बीच वाला लॉन्ग प्रेस करना है। Okay, long press, one two three, okay already चल गया है, आप देख सकते हैं एलईडी। तो सर्च करते हैं हम, ओके दिखा रहा है ऑलरेडी rockerz 375। तो इधर क्लिक करते हैं, पेयरिंग, पेयर, पेयर हो गया है। ओके, 80% बैटरी है अभी। सेटिंग्स कुछ ऐसा रहेगा एंड एसी मोड को भी ऑन कर लेते हैं। हो गया सेटअप, सिंपल।
अभी हम बात करते हैं मेरे इनिशियल एक्सपीरियंस रिव्यू के बारे में। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से। तो एक्चुअली इस, अ, नेक बैंड में फ्यू कलर ऑप्शंस भी अवेलेबल है। मेरे पास जो करेंटली है this is the black colour. अगर बिल्ड के बारे में बात करूं तो वेरी फ्लेक्सिबल, पहले तो आपने देखा ही होगा unboxing में, बहुत फ्लेक्सिबल टाइप, अ, नेक बैंड है। एंड अगर मैं कंट्रोल्स की बात करूं तो कंट्रोल्स का बटन जो मिलता है दोस्तों बहुत ही बढ़िया है, अच्छा क्वालिटी फील होता है। एंड ओवरऑल जो मैं ईयरबड्स की बात करूं तो ये भी आपको मैग्नेटिक टाइप मिल जाता है, which is good. Overall build quality मुझे अच्छा लगा दोस्तों। ये जो पार्ट है this is, uh, plastic type, but overall अच्छा है, कोई भी प्रॉब्लम मुझे नहीं लगा। अगर हम बात करें कंफर्ट की, ठीक है, तो ये इन ईयर स्टाइल, uh, नेक बैंड है एंड थोड़े देर आप पहनने के बाद ही ना लाइट वेट है। एक और चीज मैं नोटिस किया तो एकदम प्रॉपर फिट हो जाता है, फिर आपको याद भी नहीं रहेगा आप पहने हुए हैं, क्योंकि एकदम कंफर्टेबल रहता है। फिटिंग भी आप देख लीजिए प्रॉपर है, ठीक है। अभी हम बात करते हैं साउंड के बारे में, which is the main thing. इसमें हमको 10 एम एम का ड्राइवर्स मिल जाता है, ठीक है। एंड फर्स्ट इंप्रेशंस की बात करूं तो ट्रेबल अच्छा है, वॉइस भी अच्छा है, एंड बेस की बात करें तो अच्छा जो बेस थंप मिलता है वो भी है। ट्रेबल मुझे थोड़ा सा लग रहा था स्लाइटली ज्यादा सुनाई दे रहा था मुझे, स्लाइट कभी कभी कभी, बट ओवरऑल साउंड एक्सपीरियंस अच्छा था। इसमें एक्चुअली एक स्पेशल मोड भी मिल जाता है which is the beast mode. तो आप इधर देखिए जो कंट्रोल है इधर आपको चार बटन मिल जाता है, ठीक है। इधर देखिए चार बटन है, तो एक है प्लस माइनस, एक है मिडिल एमएफबी बटन जिसे बोलते हैं, एंड एक जो बटन है लास्ट वाला this is the बीस्ट मोड बटन, मतलब ये एक्चुअली गेमर्स के लिए बनाया है नेक बैंड। तो जब आप बीस्ट मोड ये बटन को प्रेस करते हो, बीस्ट मोड करके ऐसे करके बोलेगा एंड मोड बीस्ट मोड में चले जाएगा, मतलब इसमें आपको लेटेंसी कम मिलता है। बट सिंस अभी हम साउंड के बारे में बात करते हैं, लेटेंसी के बारे में बाद, बाद में बात करेंगे, बट साउंड के हिसाब से भी मुझे लगा कि जब आप बीस्ट मोड कर देते हैं तब थोड़ा सा बेस कम हो जाता है, ठीक है। वॉइस एंड ट्रेबल सेम रहता है, बट बीस्ट मोड जब ऑफ करते हैं तो बेस ज्यादा थम्पी मिलता है एंड बीस्ट मोड ऑन करते हैं तो बेस थोड़ा सा कम हो जाता है। सराउंड साउंड के इफेक्ट की बात करूं तो वो भी अच्छा है दोस्तों। ओवरऑल अगर मैं बोलूं sound was good. Mic and call quality के बारे में बात करूं तो यहाँ भी अच्छा क्लियर था, कोई भी इश्यूज मुझे लगा नहीं। आप एक बार माइक सैंपल भी सुन लीजिए ताकि आपको भी आइडिया मिल जाए कॉल के समय क्वालिटी आपको कैसा मिलेगा।
हेलो दोस्तों, ये जो ऑडियो आप सुन रहे हैं via the mic of the boat rockerz 375। बताइए आपको कैसा लग रहा है माइक का क्वालिटी एंड वीडियो। अगर अभी तक अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। चलिए बाय बाय।
नेक्स्ट हम बात करते हैं लेटेंसी के। तो ये गेमर्स के लिए स्पेसिफिकली बनाया गया है नेक बैंड, तो latency is very very important. कितना एक्चुअली लेटेंसी फील होता है यूज करते समय। तो beast mode and normal mode में डेफिनेटली डिफरेंस फील होता है दोस्तों। एक्चुअली नॉर्मल मोड में भी लेटेंसी कम है, बट जब आप बीस्ट मोड में यूज कर लेते हैं तब लगता है हाँ नॉर्मल मोड में थोड़ा सा स्लाइटली लैग आ रहा है, बट बीस्ट मोड में बहुत बढ़िया था दोस्तों, एकदम कम लेटेंसी था, आराम से आप खे-, खेल पाएंगे। एंड इसमें एक थ्री डी स्पेशल ऑडियो भी कंपनी बताती है। तो overall sound quality and latency कम था, मतलब साउंड क्वालिटी अच्छा था एंड लेटेंसी कम था, तो गेमर्स के लिए ये एक अच्छा ऑप्शन है। बैटरी के बारे में बात करते हैं नेक्स्ट। ट्वेंटी आवर्स का क्लेम्ड है दोस्तों, बट उससे थोड़ा कम ही चलेगा। टेन मिनट चार्ज करेंगे तो अप टू टेन आवर्स तक चल जाएगा, तो अराउंड फास्ट चार्ज का भी सपोर्ट है which is good, and type C charging भी मिल जाता है। अभी हम बात करते हैं एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में। पहला चीज, इसमें ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट है दोस्तों, which is good. Actually Bluetooth 5.1 में आपको क्या रहता है कि एक तो ट्रांसमिशन रेंज अच्छा रहता है, एफिशिएंसी भी अच्छा रहता है एंड आपका बैटरी लाइफ कम मतलब लेता है, एफिशिएंटली काम करता है। तो overall that is good. Touch controls की बात करें तो वो भी अच्छे से काम करता है, वॉइस असिस्टेंट का भी सपोर्ट मिल जाता है। प्राइसिंग की बात करें तो ये अराउंड 1499 का मिलता है, तो 1500 में। तो क्या मुझे अच्छा लगा है इस वायरलेस नेकबैंड के बारे में? नंबर वन, एकदम लाइट वेट है दोस्तों। ये जो आप पहनते हैं ईयरबड्स, जस्ट थोड़े देर में एकदम कंफर्ट हो जाता है, फिर फील भी नहीं होता आप पहने हुए हैं। सेकेंड चीज, साउंड क्वालिटी भी आपको अच्छा मिल जाता है। एंड मेन चीज जो है, सबसे बड़ा हाईलाइट, अगर आप गेमिंग के लिए वायरलेस नेकबैंड ढूंढ रहे थे This is the best option currently. अच्छे से लो लेटेंसी मिल जाता है, एक डेडिकेटेड गेमिंग मोड भी है, ओवरऑल अच्छा आपको एक गेमिंग एक्सपीरियंस मिल जाता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है दोस्तों इस वायरलेस नेक बैंड को खरीदने में तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। वीडियो अगर थोड़ा सा भी यूजफुल लगा तो एक लाइक जरूर कर देना ताकि हम ऐसे और भी प्रोडक्ट्स खरीद के वीडियोस बनाते रहे। एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा ही दीजिए। आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.